दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Cricket India. क्रिकेट का महासंग्राम यानी टाटा I P L दो हज़ार बाईस के जस्ट बाद साउथ अफ्रीका की टीम भारत के दौरे पर आने वाली है, जहां पर भारत और साउथ अफ्रीका आपस में पांच मैचों की बहुत ही शानदार टी ट्वेंटी सीरीज खेलने वाले हैं। काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग, रोमांचक और शानदार ये टी ट्वेंटी सीरीज होने वाली है। और फाइनली यहां पर इस टी ट्वेंटी सीरीज के लिए बी सी सी आई और अफ्रीकन क्रिकेट बोर्ड ने मिलकर सीरीज का पूरा का पूरा कार्यक्रम और भारतीय टीम के स्क्वाड्स की यहां पर अनाउंसमेंट कर दी है। और इस वीडियो में आपको इस सीरीज से जुड़ी ए टू जेड हर इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी, जहां पर हम जानेंगे कि क्या होने वाला है इस सीरीज का final schedule, venues, timing, telecasting, live streaming details और साथ ही साथ हम भारतीय टीम के फाइनल स्क्वाड्स को भी पूरी तरह से एनालिसिस करेंगे, क्योंकि भारतीय टीम के स्क्वाड्स हमें यहां पर पूरी तरह से बदले हुए नजर आने वाले हैं। इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। तो आपका समय यहां पर बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इन पांचों टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज के पूरे शेड्यूल के बारे में। तो जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि I P L के जस्ट बाद यहां पर अफ्रीकन टीम भारत के दौरे पर आएगी। जून के महीने में इस सीरीज की शुरुआत होने वाली है, जहां पर पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का पहला टी ट्वेंटी महामुकाबला हमें नौ जून को दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में देखने को मिलेगा। दूसरा टी ट्वेंटी बारह जून को कटक के मैदान पर होने वाला है। तीसरा टी ट्वेंटी महामुकाबला चौदह जून को विशाखापट्टनम के मैदान पर देखने को मिलेगा। चौथा टी ट्वेंटी महामुकाबला सत्रह जून को राजकोट में होने वाला है और पांचवां व अंतिम टी ट्वेंटी महामुकाबला हमें उन्नीस जून को बेंगलुरु में देखने को मिलने वाला है। भारतीय समय अनुसार शाम के साढ़े सात बजे से इन पांचों टी ट्वेंटी महामुकाबलों की शुरुआत होने वाली है। अब हम बात कर लेते हैं उन सभी बड़े अपडेट्स के बारे में जो सीरीज की शुरुआत से पहले भारतीय टीम के फाइनल स्क्वाड्स के रिगार्डिंग निकल कर आ रहे हैं। तो दोस्तों पहला अपडेट यहां पर निकल कर आ रहा है भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा को लेकर। जी हां, रोहित शर्मा पिछले काफी लंबे टाइम से लगातार क्रिकेट खेल रहे हैं, जिसके चलते उन्होंने खुद यहां पर बी सी सी आई से ऐसी रिक्वेस्ट की कि भाई वो इस सीरीज में यहां पर रेस्ट करना चाहते हैं। पिछले काफी लंबे टाइम से वो लगातार भारतीय टीम को अपनी सेवाएं देने वाले दे रहे हैं, जिसके चलते भाई यह कंफर्म हो चुका है कि रोहित शर्मा हमें यहां पर कप्तानी करते हुए नजर नहीं आने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट की। तो अपडेट है विराट कोहली को लेकर। जी हां, कोहली को लेकर बड़ा सस्पेंस था, खेलेंगे या फिर नहीं, लेकिन दोस्तों जो लेटेस्ट सोर्सेज के हवाले से रिपोर्ट है उसके मुताबिक ऐसा बताया जा रहा है कि विराट कोहली डेफिनेटली इस सीरीज का हिस्सा होने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट की। तो अपडेट है कैप्टन को लेकर, क्योंकि अगर रोहित शर्मा यहां पर आराम करेंगे तो सबसे बड़ा सवाल कि कौन होगा भारतीय टीम का नया कप्तान। तो ऐसे में यहां पर काफी सारे ऑप्शन थे, संजू सैमसन होंगे या फिर शिखर धवन को बनाया जाएगा। लेकिन अब जो लेटेस्ट अपडेट है उसके मुताबिक ऐसा बताया जा रहा है कि हार्दिक पांड्या यहां पर भारतीय टीम के कप्तान के रूप में हमें देखने को मिलने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट की। तो यह अपडेट है भारतीय टीम में नए खिलाड़ियों की एंट्री को लेकर। जी हां, काफी सारे नए खिलाड़ी I P L के स्टार्स हमें I P L मतलब इस सीरीज में धमाका करते हुए नजर आने वाले हैं, जहां पर राहुल तेवातिया को शामिल किया जाएगा। और इसके अलावा ऐसी रिपोर्ट है कि भाई उमरान मलिक भी यहां पर मेन स्क्वाड का हिस्सा होंगे, राहुल त्रिपाठी की भी यहां पर मेडन कॉल होने वाली है, दिनेश कार्तिक को भी यहां पर टीम में शामिल किया जाएगा। तो चलिए फटाफट हम बात कर लेते हैं सीरीज के लिए भारतीय टीम के फाइनल स्क्वाड्स के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बल्लेबाजों की। तो भाई पांच प्रॉपर बल्लेबाजों के साथ यहां पर भारतीय टीम उतरने वाली है, जो यहां पर है ऋतुराज गायकवाड़, शिखर धवन, सूर्य कुमार यादव, राहुल त्रिपाठी और पृथ्वी शाह। उसके बाद हम बात करते हैं विकेट कीपर्स की। तो भाई तीन विकेट कीपर बल्लेबाजों के साथ यहां पर भारतीय टीम उतरने वाली है, जो यहां पर होने वाले हैं ईशान किशन, संजू सैमसन और दिनेश कार्तिक। उसके बाद हम बात करते हैं ऑलराउंडर्स की। तो भाई तीन प्रॉपर ऑलराउंडर्स के साथ यहां पर भारतीय टीम उतरेगी, जो यहां पर होने वाले हैं हार्दिक पांड्या, दीपक हुड्डा और राहुल तेवतिया। अंत में हम बात करते हैं गेंदबाजी की। तो भाई छह सात गेंदबाज यहां पर भारतीय टीम के मेन स्क्वाड्स के साथ जुड़े रहेंगे, जहां पर भाई मेनली हमें युजवेंद्र चहल, कुलदीप यादव, भुवनेश्वर कुमार, हर्षल पटेल, उमरान मलिक, आवेश खान और अर्शदीप सिंह, ये सात गेंदबाज इस सीरीज में पार्टिसिपेट करते हुए नजर आने वाले उन सभी युवा चेहरों के साथ अफ्रीका के खिलाफ इस टी ट्वेंटी सीरीज में काफी शानदार नई नवेली प्लेइंग इलेवन भारतीय टीम की बनने वाली है। लेकिन आपके मुताबिक कौन सी टीम बनेगी सीरीज की चैंपियन, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल के वीडियो में जितना ही ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए भी सब्सक्राइब करें Cricket India. Thanks for watching.